वेद एवं पुराणों में भगवान विष्णु के दस प्रमुख स्वरूपों का वर्णन मिलता है, जिनमें से सर्वप्रथम मत्स्य अवतार है। भगवान विष्णु ने मत्स्य रूप से सृष्टि के उद्धार और शास्त्रों की रक्षा के लिए धारण किया था। आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि क्यों भगवान विष्णु ने मत्स्य रूप लिया और उन्होंने किस प्रकार से इस संसार का उद्धार किया था। सृष्टि और शास्त्रों के उद्धार के लिए भगवान विष्णु ने इस अवतार को लिया था और यह भगवान नारायण का प्रथम अवतार है। भगवान विष्णु को सृष्टि का पालनहार अथवा संचालक माना जाता है। यह बात तो हम सभी जानते हैं कि भगवान विष्णु के दस अवतारों में से पहले नंबर पर मत्स्य अवतार आता है। उन्होंने यह स्वरूप सृष्टि के अंत में लिया था। बता दें कि जब प्रलय आने के कुछ ही समय शेष बचा था, तब उन्होंने सृष्टि के उद्धार के लिए यह रूप धारण किया था। शास्त्रों में वर्णित है कि भगवान विष्णु के सभी अवतारों के पीछे कुछ न कुछ उद्देश्य अवश्य छिपा है और उनसे जुड़ी अद्भुत कथाएँ श्री ऋषि और मुनियों द्वारा वेद ग्रंथों में वर्णन की गई हैं, जिसका श्रवण और पाठन आज भी किया जाता है। आज हम भगवान विष्णु के मत्स्य अवतार के बारे में जान रहे हैं। सत्यव्रत मनु महाराज, जिनसे मनुष्य की उत्पत्ति हुई, धर्मात्मा और भगवान विष्णु के भक्त थे। एक दिन जब सत्यव्रत मनु नदी तट पर पूजन और तर्पण कर रहे थे, तब उनके कमंडल में नदी की धार में बहकर एक छोटी सी सुनहरी मछली आ गई। उस छोटी सी मछली को लेकर मनु अपने राजमहल लौट आए। अगले दिन वह मछली इतनी बड़ी हो गई कि उसे बड़े से तालाब में रखना पड़ा। अगले दिन मछली तालाब में भी नहीं समा रही थी, तब उसे नदी में डाल दिया गया। उस समय मनु ने मछली से पूछा कि तुम साधारण से असाधारण मछली हो, अपना परिचय दीजिए। भगवान विष्णु मछली से प्रकट हुए और बताया कि आज से सात दिन बाद प्रलय आने वाला है। सृष्टि की रचना के लिए और इसकी रक्षा के लिए मैंने अवतार लिया है। आप एक बड़ी सी नाव बना लीजिए और उसमें सभी प्रकार की औषधि और बीज रख लीजिए, ताकि प्रलय के बाद फिर से सृष्टि का निर्माण कार्य पूरा हो सके। प्रलय आने से पहले भगवान सत्यव्रत के पास आए और उनसे कहा कि आप अपनी नाव को मेरी सूंड में बाँध दीजिए। सत्यव्रत परिवार सहित नाव पर सभी प्रकार के बीज और औषधि लेकर सवार हो गए और प्रलय काल के अंत तक भगवान विष्णु के मत्स्य अवतार के सहारे महासागर में तैरते रहे।
मत्स्य अवतार में भगवान ने चारों वेदों को अपने मुंह में दबाए रखा और जब सृष्टि का पुनः निर्माण हुआ तो ब्रह्मा जी को वेद सौंप दिए। इस तरह विष्णु ने मत्स्य अवतार लेकर प्रलय काल से सृष्टि के फिर से निर्माण का काम पूरा किया। ऐसी भी कथा है कि सृष्टि के निर्माण के समय जब चारों तरफ जल ही जल था, तब पृथ्वी की स्थापना के लिए मत्स्य भगवान ने ही महासागर के तल में जाकर अपने मुंह में मिट्टी लेकर आए थे और इससे जल के ऊपर पृथ्वी का निर्माण किया गया था। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मिलते हैं जल्दी ही भगवान श्री हरि नारायण के कूर्मा अवतार के नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।